नमस्कार, good afternoon everyone, welcome to the online platform of Law Prep Judiciary. देखिए, आज हम जो है स्टार्ट करने वाले हैं एक एडवांस इंग्लिश ग्रामर का टॉपिक जो कि active passive in one shot. आज की एक ही क्लास के अंदर जो है हम एक्टिव पैसिव कंप्लीट कर लेंगे और जो कल जो आने वाला दिन है आ, उसमें हम डायरेक्ट इनडायरेक्ट एक ही क्लास में कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारी इस क्लास को बिना टाइम वेस्ट किए। हाँ, सबसे पहले तो देखिए भारतीय संविधान की बड़ी क्लास यानी कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की क्लास जो है बहुत ही जल्द होने जा रही है, जिसके बारे में आपको एक या दो दिन में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि क्या तारीख है और क्या डेट है। और यहाँ पे एक्टिव और पैसिव का मतलब क्या होता है पहले तो हमको ये जानना जरूरी है। देखिए, अगर मैं बोल रहा हूं कि मैं जो है पेपर पर लिख रहा हूं, ठीक है, तो ये क्या है, एक्टिव वॉइस। लेकिन पेपर पर मेरे द्वारा लिखा जा रहा है तो ये क्या है, passive voice. Active voice का मतलब हम ये कह सकते हैं कि सीधे सीधे बात करना, और passive voice की अगर हम बात करें तो घुमा फिरा के बात करने को passive voice कहते हैं। यहां पे एक क्वेश्चन है, ठीक है, हाँ, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट, ठीक है। जैसे शी राइट्स अ लेटर, वो वह लेटर लिखती है। अब इसको एक्टिव को जब हम पैसिव में बदलते हैं तो सब्जेक्ट तो बन जाता है ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट बन जाता है सब्जेक्ट, ठीक है। तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट आएगा, यानी कि जो अ लेटर है ये सबसे पहले आ गया। उसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे। हेल्पिंग वर्ब इस सब्जेक्ट के हिसाब से लगाना है। अगर ये सिंगुलर है तो इज लग गया, प्लूरल है तो आर लग गया, और अगर आई है तो क्या लग जाएगा, एम। तो अ लेटर के साथ इज आया, ठीक है। राइट की हो, ड्रिंक की हो, ईट की हो, कुछ भी हो, स्पीक की हो, passive voice में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी ही लगेगी। तो राइट की थर्ड फॉर्म होती है रिटन, उसके बाद लगेगा बाय, और फिर जो भी हमारा सब्जेक्ट है, अगर वो शी है तो वो हर बन जाएगा, अगर वो आई है तो मी बन जाएगा, ही है तो हिम बन जाएगा, दे है तो देम बन जाएगा, और अगर वी है तो अस बन जाएगा। और अगर किसी का नाम है, है ना, जैसे मेगा है तो मेगा का बाय मेगा हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपल सा रूल है और टोटली टोटली जो है यहाँ पे एक ही रूल है, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, हाँ, टोटली हमारे एक ही रूल माना जाता है एक्टिव पैसिव के अंदर, ठीक है। किस किस तरह के लेवल के क्वेश्चन आ सकते हैं, एमपी की बात करें, झारखंड की बात करें, दिल्ली judiciary की बात करें, आरजेएस की बात करें, तो सबके हिसाब से मैं क्वेश्चन आपको बता दूंगा। इज एम जो है प्रेजेंट टेंस का हेल्पिंग वर्ब है और इज एम का पास्ट क्या होता है, वॉज। सबसे अच्छी बात जो एक्टिव पैसिव में मुझे लगती है कि टेंस चेंज नहीं होगा, ठीक है, टेंस चेंज नहीं होगा, ये ध्यान रखिएगा, कभी भी नहीं हो सकता, ठीक है। आर का पास्ट क्या हो जाएगा, वर, और हैज हैव का पास्ट क्या हो जाएगा, हैड। विल और शैल फ्यूचर के रहते हैं। चलिए देखते हैं, जब वर्ब से पहले लिखा हो प्रोनाउन, ठीक है, तो वो I, we, he, she, it, they, you होगा, और अगर वर्ब के बाद हो जाएगा तो me, us, him, her, them, you. जैसे I am talking to him but he is talking to me, तो इस तरह से क्या है, प्रोनाउन का चेंज होता रहता है, राइट। हाँ, ये हमको आता है, बचपन से हम यही सीख रहे हैं। हाँ, इसमें सबसे पहले है प्रेजेंट सिंपल का। तो जैसे हम एग्जाम्पल अगर लेते हैं यहाँ पे, जैसे दामिनी ईट्स अ पिज्जा, ठीक है, अ पिज्जा है ना, तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है, दामिनी, वर्ब क्या है यहाँ पे, ईट्स, और अ पिज्जा क्या है हमारा ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, ऑब्जेक्ट बन जाएगा सब्जेक्ट और सब्जेक्ट बन जाएगा ऑब्जेक्ट, तो अ पिज्जा आ जाएगा पहले, अ पिज्जा। अब एक ही पिज्जा है ना, एक ही पिज्जा के साथ में क्या लगाएँगे, सिंगुलर यानी कि इज लगाएँगे। ईट्स की थर्ड फॉर्म होती है ईटन, तो ईटन लगा दिया। फिर क्या लगेगा, बाय, और बाय के बाद हमारा जो सब्जेक्ट है यानी कि दामिनी, ठीक है। हमको कैसे पता चलेगा Active voice है या passive voice है, तो passive voice में बाय के साथ सब्जेक्ट आता है, Active voice में बाय नहीं लगा हुआ होता। ऐसे हम करके कर सकते हैं। एक और, अ, क्वेश्चन लेते हैं, Megha does not eat a pizza, ठीक है, मेघा पिज्जा नहीं खाती है, है ना, तो इसका हम करके देख लेते हैं। हम्म, देखिए ध्यान से, यहाँ पे डज नॉट है यानी कि नेगेटिव सेंटेंस है, तो नेगेटिव सेंटेंस है तो इज नॉट कर लेते हैं। चलिए देखते हैं, अ पिज्जा सिंगुलर ही है ना, तो सिंगुलर के साथ तो इज ही लगेगा, इज, डज, डज हट जाएगा, इज लगेगा, नॉट का नॉट ही लगेगा, not eaten by Megha, simple as that. मतलब कुछ भी चेंज नहीं किया, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं किया, बस हमने क्या कर दिया, एक्टिव से passive voice बना दिया, दैट्स इट, ठीक है। एक और, अ, जो सेंटेंस होता है इस तरह का, हाँ, जब हम सिंगुलर से प्लूरल करते हैं, थोड़ा सा ऊपर लिख देता हूं मैं यहाँ पे, जैसे, अम, आई write two books, मैं दो किताबें लिखता हूं, तो टू बुक्स, ठीक है। अब इसको हमको क्या है, एक्टिव से पैसिव में बदलना है। तो जब एक्टिव से पैसिव में बदलेंगे तो क्या लिखेंगे, सबसे पहले टू बुक्स। अब टू बुक्स तो सिंगुलर है नहीं ना, प्लूरल है, तो आर लगेगा। तो टू बुक्स आर, राइट की थर्ड फॉर्म क्या होती है, रिटन बाय मी। तो two books are written by me, यहां से ये क्या हो गया, एकदम परफेक्ट हो गया। इस तरह से हम क्या है कर सकते हैं। चलो नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, नेक्स्ट टेंस है हमारा प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस। अच्छा, मैंने एक चीज आपको बताई थी कि जब भी आपके दिमाग में कंटिन्यूस आएगा, है ना, जब भी आप सुनेंगे कंटिन्यूस वर्ड, तो आपके दिमाग में सिर्फ एक ही चीज आनी चाहिए, वो है आईएनजी फॉर्म। कहा था मैंने, याद है मुझे। तो कंटिन्यूस मतलब आईएनजी। अब मैं प्रेजेंट सिंपल को और प्रेजेंट कंटिन्यूस को अलग-अलग करके देखता हूं। माय मदर कुक्स फूड का क्या हो जाएगा, देखो, food is cooked by my mother, ठीक है, है ना। आई राइट अ नॉवल, तो क्या हो जाएगा, a novel is written by I नहीं होता, बाय मी होता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, लेकिन यहां पे लिखा है my mother is cooking food, यहां पे है माय मदर कुक्स फूड और यहां पे है इज कुकिंग फूड। तो चलो इसका बनाते हैं, food is cooked by my mother, और I am writing a novel का क्या हो जाएगा, सेम सेंटेंस है, बस थोड़ा सा कंटिन्यूस टेंस का चेंज है। हाँ, a novel is written by me, ठीक है। तो मुझे एक बात बताओ, ये वाला सेंटेंस और ये वाला सेंटेंस सेम है, ये वाला सेंटेंस और ये वाला सेंटेंस सेम है, तो फिर इसमें चेंज क्या है? तो मैंने एक आपको बात बताई, वापस से बता रहा हूं, कंटिन्यूस सुनते ही दिमाग में क्या आना चाहिए, आईएनजी फॉर्म। क्या इसमें कहीं आईएनजी फॉर्म है? नहीं, इसमें तो है, इसमें भी है, passive voice में आईएनजी है नहीं। तो जब ऐसा ना हो तो हमको क्या लगाना है, being. Food is being cooked by my mother, novel is being written by me. तो जैसे कहीं लिखा हुआ है ईटिंग, तो ईटिंग किसमें चेंज हो जाएगा, बीइंग ईटन में।
ठीक है, हाँ, अगर लिखा हुआ है ड्रिंकिंग तो बीइंग ड्रंक के अंदर, singing being drunk, being sung. अगर लिखा हुआ है ड्राइविंग तो बीइंग ड्राइविंग। अगर लिखा है स्पीकिंग तो बीइंग स्पोकन। तो बीइंग के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, ये याद रखना। आईएनजी फॉर्म मतलब बीइंग होता है, राइट। बहुत ही बढ़िया ये प्रेजेंट कंटिन्यूस और प्रेजेंट सिंपल के पूछे जाते हैं, और कितनी बार पूछे जाते हैं? हर बार पूछे जाते हैं। चलो नेक्स्ट, फिर है पास्ट सिंपल टेंस। प्रेजेंट का पास्ट क्या होता है? पास्ट। मैं यही पे, हाँ, यही यही वाला सेंटेंस लूंगा, आई राइट अ नॉवल वाला, ठीक है। I write a novel, I wrote a novel, ठीक है। एक सेंटेंस मैं बनाऊंगा, एक सेंटेंस आपको बनाना है। राइट अ नॉवल का मतलब क्या है? हाँ बिल्कुल सही बात है, very good Balwinder. I write a novel का मतलब प्रेजेंट है, तो क्या हो जाएगा? A novel is written by me. अच्छा, इसको फिल इन द ब्लैंक्स में भी पूछ सकते हैं, देखो कैसे, a novel dash written by me. तो ये तो पास्ट है, आई रोट अ नॉवल तो पास्ट है, तो फटाफट से इसका आंसर दीजिए और इसके बाद एक और जो क्वेश्चन पूछा है उसका बताना। हाँ बलविंदर, क्या लिखे हम, एट, हाँ टू पिज्जा। तो बलविंदर जो है दो पिज्जा खाते हैं, दो डबल, ठीक है। इसका बताइएगा, पहले तो इसका बताना उसके बाद ये बताना, जल्दी से बताएं। हाँ राइट, अच्छा सा क्वेश्चन है। हाँ तो अ नॉवल, हाँ वॉज आ जाएगा, क्या आ जाएगा? वॉज, क्योंकि पास्ट था ना, पास्ट चेंज होके क्या हो जाता है, वॉज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म में आ जाता है। वर्ब की थर्ड फॉर्म तो लगानी ही है, हर passive voice में थर्ड फॉर्म लगेगा ही। अब ये है बलविंदर एट टू पिज्जा, तो क्या हो जाएगा देखिए, टू पिज्जा। अब वॉज नहीं लग सकता और ना आर लग सकता है। आर क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि यहां पे दो है ना, तो वर लगेगा। क्या लगेगा? वर। एट की थर्ड फॉर्म भी ईटन ही होती है बाय बलविंदर, ठीक है। हाँ, two pizza were eaten by Balwinder, बिल्कुल परफेक्ट है स्टेटमेंट। ये है पास्ट सिंपल का। पास्ट सिंपल का कैसा क्वेश्चन आने की संभावना है, <coughs> बॉक्स में लिख देता हूं, ठीक है।
He did not, uh, sing a song, ठीक है, he did not sing a song का, हाँ ठीक है, he did not, uh, sing a song, यानी कि नेगेटिव सेंस में क्वेश्चन आता है और आने की संभावना पूरी पूरी होती है इसकी। तो क्या हो जाएगा, a song was not sing का क्या हो जाएगा, संग बाय हिम। इस तरह का वाक्य जो है, हाँ, पूछा जाता है। तो a song was not sung by him, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो क्योंकि मोस्ट प्रोबेबली जो है कोशिश यही रहती है कि इधर से ही आए आपका क्वेश्चन पास्ट सिंपल का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Past continuous tense, very easy, वही है ये, कुछ भी चेंज नहीं है। हाँ, मैं, अ, नॉवल के बारे में ही बताता हूँ। जैसे I was writing a novel yesterday, अब यहाँ पे क्या है, यस्टरडे लिखा हुआ आ गया। तो अगर यस्टरडे लिखा हुआ आता है तो यस्टरडे को साइड में ही रखो, पीछे वाली चीजों को चेंज कर दो। तो चलो पीछे वाली चीजों को चेंज करते हैं। A novel was, ING form है, राइटिंग है, राइटिंग, तो राइटिंग का क्या हो जाएगा, बीइंग रिटन हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, वॉज बीइंग रिटन, ठीक है। अब ये जो बाय मी है ना, कभी-कभी हम बाय मी नहीं लगाते और कभी-कभी हम बाय मी लगाते हैं, ऑप्शन के हिसाब से देखना है। और ये जो यस्टरडे है ये पीछे एज इट इज पड़ा है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। वेरी गुड जैस्मीन, बिल्कुल सही है। अगला एग्जाम्पल आप ही का बनाते हैं हम। हाँ, इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। जैस्मीन वॉज, um, अब कुछ अलग बनाते हैं, कुछ अलग। हाँ, जैस्मीन वॉज, हम्म, राइटिंग हो गया, हाँ, रीडिंग, हाँ, द जजमेंट, ठीक है। हाँ, जो हमारी जैस्मीन है, एक्चुअली एडवोकेट जैस्मीन ज़्यादा ठीक रहेगा, नहीं जैस्मीन ठीक है, करो आप तो। हाँ, Jasmine was reading the judgement, तो इसका क्या होना चाहिए, तो जजमेंट जो है यहाँ पे, अ, ऑब्जेक्ट हो गया, जैस्मीन इज सब्जेक्ट हो गया। तो देखो यहाँ पे क्या है, हाँ, द जजमेंट, क्योंकि subject becomes object and object becomes subject.
हाँ, जजमेंट के साथ में तो वॉज ही लगेगा, ठीक है, जजमेंट वॉज। रीडिंग का क्या हो जाएगा? हाँ, बीइंग रेड हो जाएगा, बीइंग रेड। और किसके द्वारा? बाय जैस्मीन, तो बाय जैस्मीन हो गया, बिल्कुल सही हो गया। हाँ, द जजमेंट वॉज, uh, बीइंग रेड होगा ना, क्योंकि रीडिंग है ना, आईएनजी फॉर्म है, आईएनजी फॉर्म होगी तो यहाँ पे बीइंग रेड आ जाएगा। हाँ, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पास्ट कंटिन्यूस के बाद आता है present perfect tense. Present perfect tense आ गया है। प्रेजेंट परफेक्ट में क्या है? हैज और हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है। He has created the masterpiece, तो क्या होगा इसका देखो, हाँ बहुत इजी है ये। हैज हैव जो है हैज बीन हैव बीन हो जाएगा, हाँ, और हेड है तो हेड बीन हो जाएगा। चलिए देखें, the masterpiece has been created by him, यानी कि मास्टरपीस किसने बनाया? उसने बनाया, तो उसके द्वारा बनाया गया। I have not read the newspaper, तो क्या हो जाएगा भाई? द न्यूज़पेपर हैज नॉट, क्योंकि न्यूज़पेपर सिंगुलर है ना, तो हैज ही आएगा। यहां पे भले ही हैव हो, वो तो आई के साथ हैव लगा। स्टार्टिंग में मैंने ये क्या बताया था आपको, सब्जेक्ट के हिसाब से ही वर्ब लगता है। तो the newspaper has not been, been लगाना बहुत जरूरी है, been read by me, I का क्या हो जाएगा? मी हो जाएगा। बिल्कुल सही है आप लोगों का। India had won the match, ठीक है, वैसे तो पास्ट परफेक्ट का पूछेंगे नहीं, लेकिन फिर भी अगर पूछे तो ठीक है। The match had been, had का क्या करना है? हैड बीन, बस और कुछ भी नहीं, वर्ब की थर्ड फॉर्म ही है तो कोई दिक्कत नहीं है। The match had been won by India. और last but not the least, he had missed the, uh, last metro का क्या हो जाएगा? The last metro had been missed by he का हो जाएगा हिम, राइट, ठीक है। हाँ, ये वाले, इस वाले पेज से, आ, प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम है एज कंपेयर टू ये past simple. Past simple, present simple, देखो एक तो ये वाले में आने की संभावना पूरी पूरी होती है, एक इसमें आने की संभावना पूरी पूरी होती है, ठीक है। पास्ट कंटिन्यूस का कभी-कभी मुश्किल से आ जाए तो ठीक है। आ, प्रेजेंट परफेक्ट ये बहुत इजी है तो ये आता नहीं है, ठीक है। फिर आता है फ्यूचर सिंपल। फ्यूचर सिंपल से पहले हमको मॉडल वर्ब करना पड़ेगा, ठीक है। अगर कैन है तो वो किसमें चेंज हो जाएगा? कैन बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म में।
ठीक है, हाँ, अगर मे है तो वो किसमें चेंज हो जाएगा, मे बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। थर्ड फॉर्म तो लगेगी ही, ठीक है। कुड है तो कुड बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, मस्ट है तो मस्ट बी के साथ थर्ड फॉर्म, विल है तो विल बी के साथ थर्ड फॉर्म, शैल है तो शैल बी के साथ। अभी तो एमसीक्यू भी लाया हूँ, एमसीक्यू के साथ साथ और अच्छा हो जाएगा। शुड है तो शुड बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। जैसे I will do the work tomorrow, ठीक है, I will do the work tomorrow का क्या हो जाएगा, the work will be, will का क्या हो गया, विल बी हो गया, डू की थर्ड फॉर्म क्या होती है, डन, तो the work will be done by me, और टुमारो पीछे है ना, तो टुमारो को पीछे ही रखो। They shall eat food in the restaurant, ठीक है, they shall eat food in the restaurant का क्या हो जाएगा, फूड शैल बी, क्या है, food shall be eaten by them, ठीक है, हाँ, food shall be eaten by them हो गया। शैल है तो शैल ही लगाना है मोस्टली, हाँ, वो ऑप्शन के हिसाब से होगा, ऑप्शन में सब दिया हुआ होगा। इन द रेस्टोरेंट का इन द रेस्टोरेंट हो जाएगा, ठीक है, हाँ, पीछे का जो है वो पीछे एज इट इज रहेगा, कुछ भी चेंज नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं फ्यूचर परफेक्ट टेंस। देखो फ्यूचर परफेक्ट टेंस अभी मैंने दो दिन पहले पढ़ा, परसों पढ़ाया था मैंने आपको टेंस इन वन शॉट, तो आज active passive in one shot है। तो मैंने जब फ्यूचर परफेक्ट पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था इसमें बाय बहुत बार लगता है, by next day, by tomorrow, by next year, by, uh, this night, है ना। तो इन सब में बाय लगाना बहुत जरूरी है। तो अब देखो अगर हैज चेंज हो जाएगा हैज बीन में, है ना, हैड चेंज हो जाएगा हैड बीन में, तो ये जो विल हैव है, विल हैव किसमें चेंज हो जाएगा, विल हैव बीन में, और वर्ब की थर्ड फॉर्म तो लगाना अनिवार्य है ही। तो देखते हैं यहाँ पे, I will have joined the class by next week. By next week लिखा है ना, तो बाय नेक्स्ट वीक को तो पीछे ही रखो, इसको चेंज करो। चलो देखते हैं, the class will have been, क्या हो जाएगा, विल हैव बीन। इसमें एक फायदा रहता है, <clears throat> वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म सेम रहती है, विल हैव बीन ज्वाइंड, बस हमको बीन लगाया मैंने तो कुछ भी नहीं किया, बिल्कुल हाँ, joined by me by next week. तो हम क्या है, कभी-कभी जो है जब बाय दो बार आ जाता है, हाँ, तो हम क्या इसको इग्नोर कर सकते हैं, ये चलेगा। और अगर सही, अगर लगाओ भी तो भी गलत नहीं है, बिल्कुल सही है। अगला question, she will have watched the new movie, तो क्या हो जाएगा, देखिए The new movie will have been, will have been watched का वॉच्ड ही रहेगा बाय हर। सिंपल, कुछ भी चेंज नहीं है। The new movie will have been watched by her, एकदम परफेक्ट है, राइट, कोई, अ, इसमें बदलाव नहीं। ओके, अब मजे की बात यह है कि अभी तक हमने जो है टोटल आठ पढ़े हैं। Present simple, present continuous, past simple, past continuous, present perfect, past perfect, future simple और फ्यूचर परफेक्ट। बाकी नहीं पढ़े। क्यों नहीं पढ़े? इसीलिए नहीं पढ़े, इनके एक्टिव से passive voice बनते ही नहीं है। ठीक है, हाँ, तो ये बनते नहीं है तो क्वेश्चन आएगा नहीं एग्जाम में। दैट्स इट, हाँ, दैट्स इट। ओके, आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये हमारे भारतीय संविधान की बड़ी क्लास जो आपको शेयर करनी है, हाँ, और मेरी हेल्प करनी है, इस क्लास की पीडीएफ और जो पिछली क्लासेस की पीडीएफ है सारी आज आपको मिल जाएगी। मंडे है आज, सारी आपको अवेलेबल हो जाएगी इसी टेलीग्राम ग्रुप पे, Surya sir underscore english पे। अब है let type questions. Let type questions क्या होते हैं मैं आपको बताता हूं। Which do not have subject, जिसमें सब्जेक्ट नहीं होता है। अब अगर सब्जेक्ट नहीं होता है तो हमारा रूल क्या हो गया, फेल। जैसे हाँ, आम, जैसे लिखा है ओपन द डोर, ठीक है, हाँ, जैसे लिखा है गो अवे, है ना, जैसे लिखा है, आ, गेट आउट, ठीक है। तो जैसे ओपन द डोर लिखा है तो हम इसको लेट वाले क्वेश्चंस को कैसे लिखेंगे, इसका मैं एक तो ट्रिक बताता हूं। ऐसे क्वेश्चंस में क्या है, लेट के साथ में क्या आएगा, ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट के साथ क्या आता है, बी, और बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। थर्ड फॉर्म तो लगाना है ही है, है ना। तो ओपन द डोर का क्या आएगा देखते हैं, लेट लगा, ठीक है, लेट के साथ में क्या लगेगा, द डोर, क्योंकि ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, द डोर है, सब्जेक्ट तो है ही नहीं, लेट द डोर। उसके बाद क्या लगेगा, बी, और फिर क्या हो जाएगा, ओपन। ठीक है, ये तो इसका हो गया। हाँ, लेकिन <clears throat> अगर मैं लिखता हूं प्लीज ओपन द डोर, तो ये वाली चीज गलत है, इसमें ये बिल्कुल सही है, इसमें ये गलत है। तो जब प्लीज ओपन द डोर लिखा हुआ आता है तो उसका क्या होता है देखना है ना बहुत ध्यान से। प्लीज को हमको लिखना है you are requested to. Please को क्या लिखना है, You are requested to, to ही लिखना है। प्लीज का मतलब हो गया यू आर रिक्वेस्टेड टू, और जो पीछे लिखा हुआ है एज इट इज लिखना है, कुछ भी चेंज नहीं करना। ओपन द डोर, क्योंकि थर्ड फॉर्म आ गई है, रिक्वेस्टेड थर्ड फॉर्म है, एक ही बार लगेगी थर्ड फॉर्म, तो you are requested to open the door, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, शट द डोर हो गया, तो लेट द डोर भी शट, शटेड नहीं होगा। वर्ब की जो फॉर्म है शट की, शट शट शट, 1 2 3 तीनों सेम है। पोस्ट द लेटर एट वंस, तो let the letter be posted at once, तो एट वंस क्या है, एंड का एंड में ही पड़ा है। ऑलवेज स्पीक द ट्रुथ, तो let the truth always be spoken, spoken verb की third form. Do not starve the cow, let the cow not be starve, starve का मतलब भूखा ना रखना। Let him help his brother, let his brother be helped by him. Clean your room, तो let your room be cleaned. Learn your lesson, let your lesson be learnt. Learnt की स्पेलिंग ये L E A R N T होती है। Next, please do me a favour tonight, तो प्लीज लिखा है तो you are requested to as it is लिख दिया, ठीक है, और ये यहां पे एज इट इज लिख दिया। You are requested to do me a favour tonight. Get out of my house, अगर किसी को बोल रहे get out of my house, तो प्लीज तो नहीं लिखा ना, तो ऑर्डर ही होगा, तो you are ordered to, to लिख दिया, ऑर्डर्ड के साथ भी टू आता है और फिर पीछे as it is, get out of my house, my है ये ना, ऐसे कर सकते हैं। Kindly do not smoke, kindly का मतलब होता है रिक्वेस्ट, तो you are requested, negative sentence है तो टू नहीं होगा, नॉट टू होगा, तो not to smoke in public place. ये वाले क्वेश्चन, ये वाले क्वेश्चन पीडीएफ से रिवाइज करना है 15 तारीख को, 15 दिसंबर को ये रिवाइज करना है, 16 दिसंबर को नहीं पढ़ना है इंग्लिश बिल्कुल भी, फ्री। नेक्स्ट प्रैक्टिस क्वेश्चन है। अब मैं इसमें कुछ ट्रिक्स भी बताऊंगा और कंसेप्ट वाइज तो अपन चल ही रहे हैं। ओके, तो सबसे पहला क्वेश्चन है we have already done the exercise, ठीक है, we have already done the exercise का क्या होगा, तो द एक्सरसाइज आ जाएगा पहले, और एक्सरसाइज तो सिंगुलर है तो हैज लगेगा, तो एक्सरसाइज के साथ हैव की जगह हैज आ जाएगा। हैज कहाँ है देखो, देखिए एक ही जगह है, द एक्सरसाइज हैज, हैव हैज का क्या करते थे हम, हैज बीन हैव बीन बनाते थे, तो बीन चेक करना है, तो हैज ऑलरेडी बीन डन बाय अस, ऑप्शन नंबर डी। इधर से अपना आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी आ गया, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक काम करो इसका आंसर फटाफट बताओ, पढ़ो भी खुद ही, जब तक मैं पानी पी लेता हूं फटाफट से। हाँ जल्दी से पढ़ के बताओ जी। सी देखते हैं सी है या नहीं है इसका आंसर। हाँ देखो लैंडेड है, लैंडेड का मतलब वर्ब की सेकंड फॉर्म होती है, तो वॉज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है। पास्ट सिंपल है ना, पास्ट सिंपल में वॉज वर लगता है। चलो देखते हैं, तो यहां से हैज और हैड तो कम हो गया, या तो क्या होगा द प्लेन वॉज लैंडेड या वॉज टू बी तो नहीं हो सकता। आंसर क्या हो गया, बी। क्या ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। The plane was landed safely by the pilot. Next question, the money was stolen by an employee of a bank. यहां पे देखो change into active voice, passive से एक्टिव करना है, उल्टा करना है, है ना, पैसिव टू एक्टिव। तो क्या हो जाएगा देखो, बाय के साथ जो लिखा है वो आज आगे आ जाएगा, तो an employee of the bank सब जगह लिखा है, वॉज स्टोलन है, वर्ब की सेकंड फॉर्म को हम वॉज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म में करते हैं, तो उल्टा हो गया, ये ऐसे हो गया उल्टा। हाँ सर ऐसे राइटिंग की क्लास भी ले लो, ठीक है डन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, an employee of the bank stole the money. क्या हो जाएगा, option number C, an employee of the bank stole the money, बिल्कुल ठीक है। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आई नो यू, मैं तुमको जानता हूं, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, यू आर, यू के साथ आर आता है, नो की थर्ड फॉर्म नोन, फिर बाय और फिर me, you are known by me, तो क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी हो गया, बट ये गलत है, गलत है, ठीक है। हमेशा नोन के साथ में फिक्स प्रीपोजिशन आता है टू, तो टू का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। You are known to me, option number B एकदम परफेक्ट है। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
I am eating breakfast, breakfast जो है, हाँ बिल्कुल सही है, खाना खा रहा हूं मैं, तो ईटिंग है यहाँ पे, यानी कि आईएनजी फॉर्म है, यानी कि प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है। इसका मतलब हमको पता है कि बीइंग लगेगा, ठीक है। अब बीइंग लगेगा तो आंसर देख लेते हैं। Breakfast is eaten by me, being नहीं है ना, breakfast is being eaten by me, बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। ये गलत हो गया, वॉज और वॉज तो हट गया क्योंकि ये पास्ट नहीं है ना, प्रेजेंट है। Active passive में टेंस चेंज नहीं करना कभी भी, ठीक है। Next question, a novel will be read by Nikita, ठीक है। तो यहां पे बाय के साथ लिखा है, क्या लिखा है, बाय के साथ में, तो इसका चेंज हो जाएगा, क्या हो जाएगा, निकिता, हाँ, विल बी है तो विल हो जाएगा। अब विल, निकिता विल जहां भी है आंसर कर दो, ठीक है। तो Nikita will read a novel, ठीक है, Nikita will read a novel, बिल्कुल सही है इसका आंसर, एकदम परफेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अच्छा क्वेश्चन था ये तो, हाँ। अब देखो क्वेश्चन तो सीधे सीधे आते नहीं है, क्वेश्चन तो घुमा के ही पूछेंगे। एक्टिव से पैसिव नहीं, पैसिव टू एक्टिव पूछने की उम्मीद ज्यादा रहती है, राइट, डीजेएस में तो, और MPCJ में डायरेक्ट क्वेश्चन आने की ज्यादा संभावना है। हाँ, और पिछली बार जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट से आया था क्वेश्चन एक तो, हाँ, और एक पास्ट से आया था। नेक्स्ट देखते हैं, the convict was found guilty by the jury, ठीक है, तो convict was found guilty by the jury है, तो बाय द ज्यूरी लिखा है, तो यहां पे ये passive voice है, और passive voice से हमको क्या करना है, एक्टिव में बदलना है, ठीक है, एक्टिव के अंदर, हाँ, कौन सा रूल रिपीट करना है, ये वाला रूल रिपीट कर देते हैं, बिल्कुल सही है। हाँ देखो, विल का हम जब चेंज करते थे तो विल बी में चेंज करते थे, सही है। अब हमको क्या करना है, एक्टिव में चेंज करना है, तो उल्टा करना है, तो विल बी का क्या हो जाएगा, विल हो जाएगा, तो इसीलिए विल बी का विल हो गया। सेम कंसेप्ट इसमें भी है, वॉज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो जब हम Active voice से passive voice में कन्वर्ट करते थे तो वर्ब की सेकंड फॉर्म किस में चेंज होती थी, वॉज वर्ब के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म में, ठीक है। लेकिन यहां पे तो अपन को एक्टिव में बदलना है, तो इसको ऑपोजिट करना, यानी कि सेकंड फॉर्म जहां भी है इसकी फाउंड की सेकंड फॉर्म फाउंड ही होती है, आंसर वही होगा। तो द ज्यूरी फाउंड डैट कैसे आ गया यहां पे?
See, the jury found the convict guilty, लेकिन आपको वापस से देखना है एग्जाम में। हाँ, अपन याद है ना बचपन में भी अपन वापस चेक करते थे, तो वापस चेक करना है इसका वापस passive voice बन भी रहा है या नहीं। तो क्या बनेगा, the convict was found guilty by the jury, तो वही लिखा हुआ है, right. Next question, we waste much time on trifles. ठीक है, हताइयों में या फालतू चीजों में अपन टाइम वेस्ट करते हैं बहुत ज्यादा। तो यहां पे क्या होगा, ऑन ट्रिफल्स अलग है, ठीक है, वी हमारा सब्जेक्ट है, वेस्ट हमारा वर्ब है और मच टाइम जो है हमारा ऑब्जेक्ट है। तो ज्यादा दिमाग नहीं लगाना हमको। वेस्ट यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, यानी कि प्रेजेंट टेंस है। तो मच टाइम, टाइम अनकाउंटेबल होता है तो इज लगेगा। मच टाइम इज, ये और ये तो कट हो गया, इन दोनों में से आंसर बता दो। Much time is wasted by us on trifles. अब यहां पे बाय अस ऑन ट्रिफल्स भी है और ऑन ट्रिफल्स भी है, ठीक है, तो दोनों सही है, लेकिन जो ज्यादा सही है वो आंसर होगा, तो ऑप्शन नंबर सी सही है, ठीक है, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। One should not give unsolicited advice, यानी कि एक जने को फालतू एडवाइस नहीं देनी चाहिए, ठीक है। तो हम ये वाला क्वेश्चन बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कौन सबसे पहले करता है। देखो बहुत इजी है, अभी मैंने अभी एक छोटी सी ट्रिक बताई थी मॉडल वर्ब वाली, उससे हम बहुत आराम से कर सकते हैं, राइट। देखते हैं कौन सही करता है इसको। शुड है तो शुड किसमें चेंज होता है, शुड बी में चेंज होता है, तो यहां पे शुड नहीं है, शुड कैन कैसे बन सकता है और शुड मे भी नहीं बन सकता, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number D. Unsolicited advice should not be given, बात खत्म। हाँ, दैट्स इट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The old lady touched, sorry, the old lady touched and patted the cow, ठीक है, उनको टच किया और फिर पैटेड किया, ठीक है, हाँ, थप थपाया। तो इसका क्या होगा, passive voice. तो किसको किया गया, काउ को किया गया ना, तो काउ तो हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। तो सबसे पहले तो ये डी कट गया। द काउ के साथ में वॉज आएगा, वॉज क्यों, क्योंकि वर्ब की सेकंड फॉर्म है, तो ये भी कट हो गया, या तो ये होगा या ये होगा, ठीक है। The cow was touched by the old lady patting her, या फिर the cow was touched and patted by the old lady. तो सबसे सही आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी है, बात ही खत्म हो गई।
बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Look they have painted the door, तो लुक तो एज इट इज रहेगा, इसको चेंज करना है। द डोर इधर आ जाएगा, दे का देम बन जाएगा। देखो दे का देम कहाँ बन रहा है, कहीं नहीं बन रहा, ठीक है, तो वो बाय देम लगाना गलत हो जाएगा, ठीक है। हैव के साथ पेंटेड है, तो जब भी हैज हैव होता है वो किसमें चेंज हो जाएगा, हैज बीन हैव बीन में। एग्जाम में बहुत सारे स्टूडेंट जो है हैड बीन करके आएँगे, हैड बीन करके आएँगे, लेकिन वो ध्यान रखिएगा टेंस चेंज नहीं होता। इसका आंसर क्या हो जाएगा, look the door has been painted by them. तो बाय देम क्या है, इग्नोर किया है, करते हैं, ठीक है, करते हैं। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Leo Tolstoy wrote War and Peace. Leo Tolstoy कोई ऑथर का नाम है, हाँ, उसने क्या है कि एक किताब लिखी है जिसका नाम है वॉर एंड पीस। तो वॉर एंड पीस तो एक ही किताब है, तो सिंगुलर है। रोट यहाँ पे क्या है, वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो वॉज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। तो वर तो आ नहीं सकता क्योंकि एक ही किताब है, तो वॉज आएगा। वॉज ढूंढ लो, आंसर है। आईएनजी फॉर्म नहीं है ना, तो बीइंग नहीं आएगा, इसलिए इसका आंसर क्या है, option number A. War and Peace was written by Leo Tolstoy. ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। Next question, the doctor bandage the arm of the injured man. Doctor ने जो arm of the injured man है उसे क्या किया, बैंडेज किया। चलिए देखें, थोड़ा बहुत दिमाग लगा के ऑप्शन से करके, सारों ऑप्शन जरूर पढ़ने होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ऑप्शंस पढ़ना, राइट। देखते हैं कौन सही करता है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा इसका answer, the arm of the injured man. क्या हो जाएगा, the arm of the injured man. कहां कहां लिखा है, ये तो बहुत ही इजी हो गया। हाँ, simple, the arm of the injured man was bandage by the doctor. Next question पे चलते हैं। It is being read by us. ठीक है, it is being read by us, तो यहां पे बाय के साथ आ रहा है अस, तो सबसे पहले तो इसको चेंज कर देते हैं वी। वी के साथ इज नहीं आता, वी के साथ आता है आर, वी के साथ आता है आर। बीइंग रेड का चेंज हो जाएगा रीडिंग में, वी आर रीडिंग। ठीक है, हाँ, अब वी आर रीडिंग कहाँ लिखा हुआ है देख लो, और किसको रीड कर रहे हैं, इट को, तो वी आर रीडिंग इट।
ऑप्शन नंबर ए। थोड़ा थोड़ा अपन को आ जाए चीजें तो अपन क्या है बहुत सारी चीजों को सही कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। A fresh batch of eggs was collected by the farmer's wife. तो बाय लिखा हुआ है यानी कि द फार्मर्स वाइफ सबसे पहले आएगी, तो फार्मर्स वाइफ आ गया, ठीक है। वॉज कलेक्टेड है तो सेकंड फॉर्म आएगी, खत्म। ऐसे क्वेश्चन कर सकते हैं अपन, मतलब बहुत आसान हो गया ये तो क्वेश्चन ही, है ना। यानी कि ये जो टफ क्वेश्चन है उसको भी हम इजी वे में कर सकते हैं, ठीक है। The farmer's wife collected a fresh batch of eggs. Next question पे चलते हैं। We will have selected a new team by Monday, ठीक है। हाँ, तो विल हैव सेलेक्टेड है तो विल हैव का क्या हो जाएगा, विल हैव बीन। अब जहां जहां विल हैव बीन है वो चेक कर लो, यहां भी विल हैव बीन है, यहां भी विल हैव बीन है, यहां नहीं है, यहां भी विल हैव बीन। ये तो इंटरेस्टिंग हो गया। यहां पे मंडे हट गया तो मंडे आंसर गलत हो गया। अब यहां पे, आ, इन दोनों में एक आंसर है। By Monday a new team will have been selected by us और a new team will have been selected by us by Monday. तो इसका जो सबसे सही आंसर है वो है option number B. By Monday starting में कोशिश नहीं करते लगाने की, लास्ट में ही लगता है। ऑप्शन नंबर बी है, राइट, क्योंकि ऊपर भी पीछे बाय मंडे लिखा हुआ है ना, तो पीछे का पीछे ही रहेगा। अगर बाय मंडे आगे लिखा हुआ होता तो ऑप्शन ए कर सकते थे अपन। हाँ, next question, they are going to build a new office near the old one. वो जो है नया ऑफिस बना रहे हैं ओल्ड ऑफिस के पास में। चलो देखते हैं क्या आंसर होता है। They are going to build a new office near the old one. देखते हैं। A new office is going to be, is going कहां लिखा हुआ है देख लो, और इसके साथ आईएनजी फॉर्म है तो बीइंग लगेगा। Is being built, is going to build नहीं होगा, इसका आंसर है C. A new office is being built near the old one, by them लगाने की जरूरत नहीं है, तो इसका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी है, बिल्कुल perfect. Next question, who broke the window pane. देखो सिंपल सा क्वेश्चन है, जब भी हु आए तो उसका चेंज क्या करना है, बाय होम में करना है। और बाय होम के साथ में अगर क्वेश्चन मार्क बनाना है तो यहाँ पे वॉज लगेगा, वॉज पहले लगेगा। तो बाय होम हेड नहीं आएगा, द विंडो पेन वॉज ब्रोकन नहीं होता है, वॉज होगा। ठीक है, बताऊं क्यों, क्योंकि आ, ही वॉज गोइंग लिखा है तो यहाँ पे फुल स्टॉप लगाना पड़ेगा, लेकिन अगर कहीं लिखा है वॉज ही गोइंग तो हमको क्वेश्चन मार्क लगाना पड़ेगा, तो हमको क्वेश्चन मार्क लगाना है, इसीलिए क्या है, by whom was the window pane broken. ठीक है, हाँ, अच्छा क्वेश्चन था ये तो। Please wash all the dishes, please का मतलब क्या हो जाएगा, you are requested to, you are requested to ढूंढो तो ये रहा, और फिर wash all the dishes, simple. आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। हाँ, अब जो ये वाला क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन है टफ। इस वाले क्वेश्चन का कंसेप्ट है नया और थोड़ा सा अलग है। देखो, दिस सरफेस फील्स स्मूथ, ये सरफेस फील, अ, करता है स्मूथ, तो हमको क्या करना है, ये सरफेस स्मूथ है जब इसे टच करते हैं तो क्या होगा, this surface is smooth when it is felt. ठीक है, जैसे दोज मैंगोज टेस्ट स्वीट, ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा, दोज मैंगोज आर स्वीट, क्या हो जाएगा, those mangoes are sweet when they are, क्योंकि ये पूरा प्रेजेंट सिंपल है ना, व्हेन दे आर टेस्टेड, वर्ब की थर्ड फॉर्म तो लगाना अनिवार्य है, व्हेन दे आर टेस्टेड। अच्छा क्वेश्चन था ये, बहुत ही प्यारा सा। The boys were cricket, uh, sorry, the boys were playing cricket, तो वर है तो क्रिकेट के साथ तो वो वर आ नहीं सकता, वॉज आएगा, तो क्रिकेट के साथ वॉज ढूंढ लो। हाँ, आईएनजी फॉर्म है ना, तो आईएनजी फॉर्म देख लो। Cricket was being played by the boys. इसकी पीडीएफ को रिवाइज करना है 15 तारीख को, ये ध्यान रखिएगा, है ना। और ये वो है संविधान की हमारी क्लास जिसके बारे में मैं बार-बार बता रहा हूँ, क्योंकि ये बहुत बड़ी क्लास होने वाली है इस वजह से, ठीक है। हाँ, और ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है जिसमें आपको अभी पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी, Surya sir अंडरस्कोर इंग्लिश के अंदर। ओके देन, तो मिलते हैं हम कल फिर से MPCJ की क्लास में। आ, कल है डायरेक्ट इनडायरेक्ट। डायरेक्ट इनडायरेक्ट को हम नरेशन भी कहते हैं, एक ही चीज़ है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट कहो, नरेशन कहो या फिर रिपोर्टेड स्पीच कहो, सब एक ही है, ठीक है। ये कल हम एक ही शॉट में ख़त्म करेंगे। Okay then, thank you, have a nice day and God bless you. Thank you.